विदीशा जिले के पठारी शेत्र के अंतरगत जारोली में विगत दिवस एक किसान के खेत की खड़ी गेहूं की फसल में आग लग जाने से काफी नुकसान होने का अनुमान है ग्राम जारोली के किसान राजेश यादव ने बताया कि पांच बिगा की गेहू की तयार फसल में आग लग जाने से पूरी फसल चौपट हो गई पठारी थाना प्रभारी दीपक राटोर एसपी मान सिंग यादव जानकरी मिलते ही तुरंत मोके पर पहुँचे एवं थाना प्रभारी द्वारा तुरंत फायर ब्रिगेट बुलवा कर काफी महनत के बाद आँग पर काबू पाया गया फायर ब्रिगेट आने के बाद ही आँग पर काबू पाया गया बताया जाता है कि ग्राम जारोली के मुंशी लाल यादव, बलराम यादव, सोनू के खेत की नर्वाई में आँग लग जाने के कारण फसल में आँग लगी है विदिशा पठारी से आशिश सहले की रिपोर्ट